कि नमस्कार मैं सिबोम और आप जुड़े हुए केडियम एंसाइकलोपीडिया के साथ आज हम बात करने वाले हैं सुपर हेंड़ेड के उस टोपिक के उपर जो बार-बार हमें सिकाइत रहती है कि क्या ऐसा हो सकता है यानि कुछ अंसुलजे प्रसन जो प्राइवेट और सीबियसी बोर्ड को लेकर हैं जिसे कि आज का कॉमेंट था कि क्या दस्नी कलास में जिस बच्चे ने प्राइवेट की है और वो ग्यार्वी कलास के अंदर गोर्मेंट स्कूल में जाता है तो क्या वो सुपर हेंड़ेड का फाइदा उठा पाता है या इसी प्रसन को मैं थोड़ा सा और गुमा कर बोल दूँ कि दस्नी कक्षा तो उसने सरकारी स्कूल से की है और ग्यार्वी के अंदर उसे प्राइवेट के अंदर जाना पड़ा है तो क्या वो बच्चा सुपर हेंड़ेड स्कीम में जा सकता है या इसी क्यूशन को एक और तरीके से और बना दिया जाए कि दस्नी सीबियसी बोर्ड से की जा रही है और दस्नी सीबियसी बोर्ड के करने के बाद ग्यार्वी जो है वो एचबियसी बोर्ड के अंदर होगी इन सभी प्रशनों के उत्तर इस वीडियो के अंदर आपको मिल स्कूल के बच्चे ही इसका फाइदा उठा सकते हैं यानि जो हर्याना स्कूल के बोर्ड है उस बोर्ड के रिलेटिव जो भी बच्चा पढ़ रहा है या सुरकारी स्कूलों के अंदर जो बच्चा पढ़ रहा है जो की हर्याना बोर्ड के अंदर आए अगर वहीं बच्चा फाइदा उठा सकता है HBSC के अंदर है तो वो इसका फाइदा उठा सकता है लेकिन HBSC का मतलब ये तो नहीं कि वो सरकारी स्कूली होगा कहने का ताथ प्रे ये है कि हर्याना सरकार के अंदर आने वाले जितने भी सरकारी स्कूल है सिर्फ उसी स्कूलों के बच्चे इस सुईधा का फाइदा उठा सकते हैं अगर कोई बच्चा दस्वी प्राइवेट से करके आता है और ग्यारवी कलास सरकारी स्कूल में कर रहा है मेडिकल या नौन मेडिकल स्क्रीम से तो वो बच्चा सुपर हेंडेड योजना का लाभारती नहीं बन सकता दूसरी अगर कोई बच्चा प्राइवेट स्कूल से दस्वी पास करके आ रहा है और ग्यारवी नौन मेडिकल या मेडिकल स्क्रीम के अंदर सरकारी स्कूल के अंदर करना चाहता है या फिर कर रहा है वो बच्चा भी सुपर हेंडेड योजना से नहीं जूड सकता अगर कोई CBSC बोर्ड सी है CBSC बोर्ड सेंटर का बोर्ड होता है ये बोर्ड हर्याना सरकार के दोबारा नहीं बनाया गया यान हरियाना एज्जूकेशन Union के अंडर में यह नहीं आता तो इस scheme का फाइदा CBSC के स्कूल वाले भी नहीं उठा सकते अगर आप सरकारी स्कूल के अंडर ही दस्जवीं करते हैं और उसी सरकारी स्कूल के अंढर ही ग्यार्वीं करते हैं इसका मतलब यह नहीं कि उसी स्कूल के अंदर होंगे कहने काताथ पर यह है कि सरकारी स्कूल से आपने अगर दस्वी की है तो सरकारी स्कूल से ही वो ग्यारवी कलास होनी चाहिए हर्याना बोर्ड के अंदर दस्मी और ग्यार्वी का स्कूल से हम हो ऐसा कोई जरूरी नहीं है कई बार क्या होता है दस्मी तक का स्कूल होता है और ग्यार्वी और बार्वी के लिए दूसरा सरकारी स्कूल हमें जाना पड़ता है दूसरे सरकारी स्कूल के अंदर तो उस case के अंदर इसमें हमलाबारती बन सकते हैं गए तो हम सरकारी स्कुल में गए तो हम हर्याना बोर्ड के अंदर ही तो हर्याना बोर्ड के अंदर से अंदर जाएंगे ट्रांसफर हो जाएंगे तो भी हम इस scheme का फाइदा उठा सकते हैं लेकिन private to government, government to private ऐसी इस type से अगर आप जाते हो या इस type से आप घुमे हो तस्मी प्राइवेट से होगे ग्यारवी सरकारी से या ग्यारवी प्राइवेट से कर रहे हैं दस्मी सरकारी से होई तो इस case के अंदर आप scheme का फाइदा नहीं उठा सकते government to government ही होना चाहिए, हर्याना board to हर्याना board ही होना चाहिए तभी आप scheme का फाइदा उठा सकते हैं जितने भी आपके अलग-अलग type के questions होते हैं उन questions को आप comment में डालें हर question का जवाब जो है आपको वीडियो के माद्यम से मिलेगा जितना हो सके उतना सही तरीके से जवाब देने का प्रियतन रहता है बाकी आप comment करके जरूर देखें चाहता हूँ इजाज़त, जय हिन, जय भारत